अच्ष्वी ब्रिहस्पतिवार व्रत कथा ब्रिहस्पतिदेव की कथा पहला अध्याए भारत वर्ष में एक प्रतापी और दानी राजा राजे करता था वह नित्य गरीबों और ब्राह्मनों की सहायता करता था यह बात उसकी रानी को अच्छी नहीं लगती थी वह नहीं गरीबों को दान देती नहीं भगवान का पूजन करती थी और राजा को भी दान देने से मना किया करती थी एक दिन राजा शिकार खेलने वन को गए हुए थे तो रानी महल में एकेली थी उसी समय ब्रिहस पतिदेव साधू वेश में राजा के महल में विक्षा के लिए गए और विक्षा मागी रानी ने विक्षा देने से इंकार किया और कहा हे साधू महाराज मैं तो दानपुन्य से तंगा गई हूँ मेरा पती सारा धन लुटाते रहेते हैं मेरी इच्छा है कि हमारा धन नश्ट हो जाए फिर न रहेगा बांस न बजेगी बासुरी साधू ने कहा देवी तुम तो बड़ी विचित रहो धन, संतान तो सभी चाहते हैं पुत्र और लक्ष्मी तो पापी के घर भी होने चाहिए यदि तुम्हारे पास अधिक धन है तो भूखों को भूजन दो, प्यासों के लिए प्याओ बनवाओ, मुसाफिरों के लिए धर्मशालाएं खुलवाओ जो निर्धन अपनी कुवारी कन्याओं का विवाह नहीं कर सकते उनका विवाह करा दो ऐसे और कई काम है जिनके करने से तुम्हारा यश लोग पर लोग में फैलेगा परंतु रानी पर उब्देश का कोई प्रभावना पड़ा, वह बोली, महाराज आप मुझे कुछ न समझाएं मैं ऐसा धन नहीं चाहती जो हर जगर बांगती फिरूं साधू ने उत्तर दिया यदि तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो तथास्तू तुम ऐसा करना की ब्रिहस पतिवार को घर लीप कर पीली से अपना सिर्धो कर स्नान करना चड़ा कर कपड़े धोना ऐसा करने से आपका सारा धन नश्ट हो जाएगा इतना कहकर वह साधू महाराज वहां से आलोप हो गए साधू के अनुसार कही बातों को पूरा करते हुए रानी को केवल तीन ब्रिहस पतिवार ही बीते थे कि उसकी समस्त धन संबत्ती नश्ट हो गई भोजन के लिए राजा का परिवार तरसने लगा तब एक दिन राजा ने रानी से बोला कि है रानी तुम यही रहो मैं दूसरे देश को जाता हूं क्योंकि यहाँ पर सभी लोग मुझे जानते हैं इसलिए मैं कोई छोटा कार्य नहीं कर सकता ऐसा कहकर राजा परदेश चला गया वहाँ वह जंगल से लकडी काट कर लाता और शहर में बेचता इस तरह वह अपना जीवन व्यतीत करने लगा इधर राजा के परदेश जाते ही रानी और दासी डहकी रहने लगी एक बार जब रानी और दासी को साथ दिन तक बिना भूजन के रहना पड़ा तो रानी ने अपनी दासी से कहा हे दासी पासी के नगर में मेरी बहिन रहती है वह बड़ी धनवान है तू उसके पास जा और कुछ ले आ ताकि थोड़ी बहुत गुजर बसर हो जाए दासी रानी की बहिन के पास गई उस दिन गुरुवार था और रानी की बहिन उस समय ब्रहस्पतिवार व्रत की कथा सुन रही थी दासी ने रानी की बहिन को अपनी रानी का संदेश दिया लेकिन रानी की बड़ी बहिन ने कोई उत्तर नहीं दिया जब दासी को रानी की बहिन से कोई उत्तर नहीं मिला तो वह बहुत धखी हुई और उसे क्रोध भी आया दासी ने वापस आकर रानी को सारी बात बता दी सुनकर रानी ने अपने भाग्य को कोसा उधर रानी की बहिन ने सोचा कि मेरी बहिन की दासी आई थी परंतु मैं उससे नहीं बोली, इससे वह बहुत डखी हुई होगी कथा सुनकर और पूजन समाप्त करके वह अपनी बहिन के घर आई और कहने लगी हे बहिन, मैं ब्रिहस पतिवार का व्रत कर रही थी तुम्हारी दासी मेरे घर आई थी परंतु जब तक कथा होती है की बात अपनी बहिन को विस्तार पूर्वक सुना दी रानी की बहिन बोली, देखो बहिन, भगवान ब्रिहस पतिदेव सब की मनोकामना को पूर्ण करते हैं देखो, शायद तुम्हारे घर में अनाज रखा हो पहले तो रानी को विश्वास नहीं हुआ पर बहिन के आगरा करने पर उसने अपनी दासी को अंदर भेजा तो उसे सच्मुचनाज से भरा एक घरा मिल गया यह देखकर दासी को बड़ी हैरानी हुई दासी रानी से कहने लगी हे रानी, जब हमको भूजन नहीं मिलता तो हम व्रत ही तो करते हैं इसलिए क्यों न इनसे व्रत और कथा की विधी पूछ ली जाए ताकि हम भी व्रत कर सकें तब रानी ने अपनी बहिन से ब्रहस पतिवार व्रत के बारे में पूछा उसकी बहिन ने बताया, ब्रहस पतिवार के व्रत में चने की दाल और मुनक्का से विश्नु भगवान का केले की जड में पूजन करें तथा दीपक जलाएं, व्रत कथा सुने और पीला भूजन ही करें इससे ब्रहस पतिदेव प्रसन होते हैं व्रत और पूजन विधी बता कर रानी की बहिन अपने घर को लोट गई साथ दिन के बाद जब गुरुबार आया, तो रानी और दासी ने व्रत रखा गुलसाल में जाकर चना और गुल लेकर आई फिर उससे केले की जर्त था विश्नु भगवान का पूजन किया अब पीला भूजन कहां से आये इस बात को लेकर दोनों बहुत दहकी थे चून की उन्होंने व्रत रखा था, इसलिए ब्रिहस पतिदेव उनसे प्रसन थे इसलिए वे एक साधारन व्यक्ति का रूप धारन कर दो थालों में सुन्दर पीला भूजन दासी को दे गए तुम पहले भी इस प्रकार आलसे करती थी, तुम्हें धन रखने में कश्ट होता था, इस कारण सभी धन नश्ट हो गया और अब जब भगवान ब्रहस्पती की कृपा से धन मिला है तो तुम्हें फिर से आलसे होता है रानी को समझाते हुए दासी कहती है कि बड़ी मुसीबतों के बाद हमने यह धन पाया है, इसलिए हमें दान पुन्य करना चाहिए, भू के मनुश्यों को भोजन कराना चाहिए, और धन को शुब कारियों में खर्च करना चाहिए, जिससे तुम्हारे कुल का यश एक दिन राजा डहकी होकर जंगल में एक पेड़ के नीचे आसन जमा कर बैठ गया, वह अपनी दशा को याद करके व्याकुल होने लगा, ब्रहस्पतिवार का दिन था, एक आएक उसने देखा कि निर्जन वन में एक साधू प्रकट हुए, वह साधू बेश में स्वयम ब् इस उनसान जंगल में तू चिंता मग्म क्यों बैठा है, लकड़ारे ने दोनों हाथ जोड़ कर प्रनाम किया और उत्तर दिया, महात्मा जी, आप सब कुछ जानते हैं, मैं क्या कहून, यह कह कर रोने लगा और साधू को अपनी आत्म कथा सुनाई, महात्मा जी ने कहा, त इसके कारण रुष्ट होकर उन्होंने तुम्हारी यह दशा कर दी, अब तुम चिंता को दूर करके मेरे कहने पर चलो तो तुम्हारे सब कष्ट दूर हो जाएंगे और भगवान पहले से भी अधिक संपत्ती देंगे, तुम रहस्पती के दिन कथा किया करो, दो पैसे के चने मुनक का लाकर उसका प्रसाद बनाओ और शुधत जल से लोटे में शक्कर मिलाकर अमृत तयार करो, कथा के पश्चात अपने सारे परिवार और सुनने वाले प्रेमियों में अमृत वप्रसाद बांट कर आप भी ग्रहन करो, ऐसा करने से भगवान तुम्हारी सब मनो कामनाएं पूरी करेंगे, साधू के ऐसे वचन सुनकर लकड़ारा बोला, हे प्रभो, मुझे लकड़ी बेचकर इतना पैसा नहीं मिलता, जिससे भोजन के उपरांथ कुछ बचा सकूं, मैंने रात्री में अपनी स्त्री को व्याकुल देखा है, मेरे पास कुछ भी नहीं जिससे मैं उसकी खबर मंगा सकूं, साधू ने कहा, हे लकड़हरे, तुम किसी बात की चिंता मत करो, ब्रहसपती के दिन तुम रोजाना की तरह लकड़ियां लेकर शहर को जाओ, तुमको रोज से दुगुना धन प्राप्त होगा, जिससे तुम भली भाती भोजन कर लोग उसे उस दिन और दिन से अधिक पैसा मिला, राजा ने चना गुडादी लाकर गुरुवार का वरत किया, उस दिन से उसके सभी क्लेश दूर हुए, परंतु जब दुबारा गुरुवार का दिन आया तो ब्रहसपतिवार का वरत करना भूल गया, इस कारण ब्रहसपती भग पैसी की सजादी जाएगी, इस तरह की घोशना संपूर्ण नगर में करवा दी गई, राजा की आग्यानुसार शहर के सभी लोग भोजन करने गए, लेकिन लकढ़हरा कुछ देर से पहुचा इसलिए राजा उसको अपने साथ घर लिवा ले गए और ले जाकर भोजन करा रहे थे तो रानी की द्रिष्टी उस खूटी पर पड़ी जिस पर उसका हार लगका हुआ था, वह वहाँ पर दिखाई नहीं दिया, रानी ने निश्चय किया कि मेरा हार इस मनुष्य ने चुरा लिया है, उसी समय सिपाहियों को बुला कर उसको कारागार में दलवा दिया जब लकढ़ारा कारागार में पड़ गया और बहुत दहकी होकर विचार करने लगा की ना, जाने कौन से पूर्व जन्म के कर्म से मुझे यह डख प्राप्थ हुआ है और उसी साधु को याद करने लगा जो की जंगल में मिला था, उसी समय ततकार ब्रिहसपतिदेव साध पर चार पैसे पड़े मिलेंगे, उनसे तू ब्रिहसपतिदेव की पूजा करना तेरे सभी कश्ट दूर हो जाएंगे, ब्रहसपति के दिन उसे चार पैसे मिले, लकढ़ारे ने कथा कही उसी रात्री को ब्रिहसपतिदेवने उस नगर के राजा को स्वपन में कहा, हे इस आदमी को कारागार में बंद कर दिया है वह निर्दोश है। वह राजा है उसे छोड़ देना। रानी का हार उसी खूटी पर लटका है। अगर तू ऐसा नहीं करेगा तो मैं तेरे राज्य को नश्ट कर दूँगा। इस तरह रात्री के स्वपन को देखकर राजा प्रा आश्चर्य हुआ। नगर में पहले से अधिक बाग, तालाब, कुए तथा बहुत सी धर्मशाला मंदिर आधी बन गई है। राजा ने पूछा यह किसका बाग और धर्मशाला हैं तब नगर के सब लोग कहने लगे यह सब रानी और बांदी के हैं। तो राजा को आश्च पर खड़ी हो जा। आग्यानुसार दासी दर्वाजे पर खड़ी हो गई। राजा आए तो उन्हें अपने साथ लिवा लाए। तब राजा ने क्रोध करके अपनी रानी से पूछा कि यह धन तुम्हें कैसे प्राप्त हुआ है। तब उन्होंने कहा हमें यह सब धन ब्र चार किया कि चलो अपनी बहिन के यहां हो आवें। इस तरह निश्चय कर राजा घोड़े पर सवार हो अपनी बहिन के यहां को चलने लगा। मार्ग में उसने देखा कि कुछ आदमी एक मुर्दे को लिए जा रहे हैं। उन्हें रोक कर राजा कहने लगा, अरे भायों, मे लग गया और जब कथा समाप्त हो गई तो राम राम करके मनुश्योट कर खड़ा हो गया। आगे मार्ग में उसे एक किसान खेत में हल चलाता मिला। राजा ने उसे देख और उससे बोले, अरे भाया, तुम मेरी ब्रिहस्पतिवार की कथा सुन लो। किसान बोला जब तक मैं तेरी कथा सुनूंगा तब तक चार हरेया जोत लूंगा। जा अपनी कथा किसी और को सुनाना। इस तरह राजा आगे चलने लगा। राजा के हते ही बेल पछार खाकर गिर गए तथा किसान के पेट में बड़ी जोर का दर्द होने लगा। उस समय उसकी मां रोटी ल का दर्द भी बंद हो गया। राजा अपनी बहिन के घर पहुचा। बहिन ने भाई की खोब महमानी की। दूसरे रोज प्रातह का राजा जगा तो वह देखने लगा कि सब लोग भोजन कर रहे हैं। राजा ने अपनी बहिन से कहा ऐसा कोई मनुष्य है जिसने भोजन नह वह ऐसा कहकर देखने चली गई परंतु उसे कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जिसने भोजन ना किया हो अता वह एक कुमहार के घर गई जिसका लड़का बीमार था। उसे मालूम हुआ कि उनके यहां तीन रोज से किसी ने भोजन नहीं किया है। राणी ने अपने भाई की क अपनी सास से कहा, सास ने कहा हा चली जा, परंतु अपने लड़कों को मत ले जाना क्योंकि तेरे भाई के कोई आउलाद नहीं है। बहिन ने अपने भाईया से कहा, हे भाईया, मैं तो चलूंगी पर कोई बालक नहीं जाएगा, राजा बोला, जब कोई बालक नहीं राणी बोली, हे प्रभो, ब्रिहस्पतिदेव ने हमें सब कुछ दिया है, वह हमें उलाद अवश्य देंगे उसी रात को ब्रिहस्पतिदेव ने राजा से स्वपन में कहा, हे राजा उठ सभी सोच त्याग देख, तेरी राणी गर्ब से है राजा की यह बात सुनकर बड़ी खुशी हुई, नवे महीने में उसके गर्ब से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ, तब राजा बोला, हे राणी, स्त्री बिना भूजन के रह सकती है, पर बिना कहें नहीं रह सकती जब मेरी बहिन आवे तो मुझसे कुछ कहना मत, राणी ने सुनकर हां कर दिया, जब राजा की बहिन ने यह शुब समाचार सुना तो वह बहुत खुश हुई तथा बधाय लेकर अपने भाई के यहां आई, तभी राणी ने कहा, भोड़ा चड़कर तो नहीं आई, गधा अत्वा सुनता है, दूसरों को सुनाता है, ब्रहसपतिदेव उसकी सभी मनोकामना पूर्म करते हैं, ब्रहसपतिदेव की कथा दूसरा अध्याय, प्राचीन काल में एक ब्राहमन रहता था, वह बहुत निर्धन था, उसके कोई संतान नहीं थी, उसकी स्त्री बहुत मलीनत रतन पैदा हुआ। प्रिहस्पतिदेव से प्रार्थना करके कहा मैंने आपकी पूजा सच्चे मन से की हो तो मेरे लिए सोने का सूप दे दो। अपने घर आकर भूजन तथा जलत्याक कर उदास होकर लेड गया। राजा को इस बात का पता लगा तो अपने प्रधानमंत्री के साथ उसके पास गए और बोले हे बेटा तुम्हें किस बात का कष्ट है। किसी ने अपमान किया है अत्वा और कारण हो सो कहो मैं वही कार्य करूंगा जिससे तुम्हें प्रसन्नता हो। अपने पिता की राजकुमार ने बाते सुनी तो वह बोला मुझे आपकी कृपा से किसी बात का डख नहीं है किसी ने मेरा अपमान नहीं किया है परंतु में उस लड़की से विवाह करना चाहता हूँ जो सोने के सूप में जौ साफ कर रही थी। विधिविधान के अनुसार ब्राहमन की कन्या का विवाह राजकुमार के साथ हो गया। अपनी कन्या के यहां गया और सारा हाल कहा तो लड़की बोली है पिताजी। आप माताजी को यहां लिवा लाओ। मैं उसे विधी बता दूनगी जिससे गरीबी दूर हो जाए। वह ब्राहमन देवता अपनी स्त्री को साथ लेकर पहुँचे तो अपनी मा को समझाने लगी हिमा तुम प्रातहकाल प्रथम स्नानादी करके विश्नु भगवान का पूजन करो तो सब दरिद्रता दूर हो जावेगी। परंतु उसकी मांग ने एक भी बात नहीं मानी और प्रातहकाल उठकर अपनी पुत्री के बच्चों की जूठन को खा लिया। इस से उसकी पुत्री को भी बहुत गुस्सा आया और एक रात को कौर्ठी से सभी सामान निकाल दिया और अपनी मां को उसमें बंध कर दिया। प्रातःकाल उसे निकाला तथा सनाना दी करा के पाट करवाया तो उसकी माँ की बुद्धी ठीक हो गई और फिर प्रत्यक ब्रहस्पतिवार को वरत रखने लगी। इस व्रत के प्रभाव से उसके माबाब बहुती धन्वान और पुत्रवान हो गए और बिहस्पति जी के प्रभाव से इस लोग के सुख भोग कर स्वर्ग को प्राप्थ हुए। सब बोलो विश्नु भगवान की जै, बोलो ब्रहस्पती देव की जै!